नमस्कार आज मुझे आपको बात करनी है जुनागड के नव दर्वाजे खोलने और बंद करने की कैसी परंपरा भूत काल में रही थी जुनागड प्राचीन बड़ा अईतियाशिक शहर है जुनागड जैसे पुराने शहर हिंदुस्तान में बहुत कम है जुनागड का सिल सिलाबंद पची सो साल का इतियास मिल रहा है जुनागड पर अनेक राजवनसों ने अपनी सत्ता चलाई थी जुनागड के अलग-अलग सत्रा अठारा नाम हमें मिलते हैं यह जुनागड की चारो और एक बड़ा मजबुत किल्ले की रचना सुल्तान महमद बेगडा ने की थी और उपर कोट की बाहर नया जुनागड बसाया लेकिन यह बात के और प्रमान नहीं मिलते जुनागड की चारो और यह बड़े तोतिंग दरवाजे और दिवारे खड़ी की गई और उसमें नव दरवाजे बनाए गए और यह हर दरवाजे का अलग-अलग नाम दिया गया था दूसरा मत है सन 1633 में बाजसा के सुबेदार इसा खान ने सहर की चारो और किल्ला बांधा और उसमें 114 बुरज और 9 दरवाजे रखे गए थे उसमें 5 दरवाजे बंद रहते थे और 4 दरवाजे खुले रहते थे हर सासकों ने यह किल्ले की मरमत करवाई थी हमारी आज की सरकार ने भी यह किल्ले के दो दरवाजे को अच्छी तरह मरमत करवाया है जुनागड की चारो और जो किल्ला है उसमें जो 9 दरवाजे थे उसका नाम है मजेवडी दरवाजा, गिरनार दरवाजा, वाघेश्वरी दरवाजा, रे दरवाजा, तलाव दरवाजा, वंथली दरवाजा, धारागड दरवाजा, साहपूर दरवाजा और कालवा दरवाजा रेगेट है उसको नवाब बहदूर खांजी के समय में बनाया गया है उसका नाम गवर्नर लौड रे के नाम से दिया गया था आज कल उसको सरदार पठेल दरवाजा के नाम से जाना जाता है कालवा दर्वाजा आज के कालवा चौक में पुलिस थाना स्थीत है वहाँ पर था लेकिन 1948 में सामलदास गांधी की हाजरी में उसको गिरा दिया गया बड़ी रोचक बात तो मुझे आपको यह करनी है कि यह किले के दर्वाजे को रात को दस बजे बंद कर दिये जाते थे मान लीजिये लोकडाउन ही हो गया फिर भी कोई बाहर से अंदर आना चाहते थे उसको परवानगी से अंदर आने देते थे और लोग छोटी बारी से बाहर से अंदर आते थे यह किल्ले का दरवाजे बंद खोल करने की परंपरा 30 जुन 1948 तक चलती रही और आखरी दरवाजा 1 जुलाई 1948 के दिन खोला गया है वह आज तक खुला ही है और पूरे हिंदुस्तान के लोग बीना रोक टोक जुनागड में दीन रात में कभी भी आ सकते है यह पुराने किल्ले का दरवाजा बंद करने की परंपरा तोड़ दी गई लेकिन धारागड दरवाजा बंद करने की परंपरा जंगल में से प्राणी न आ जाए इसलिए 15-20 साल तक चालू रखी गई थी आज हमारे जुनागड में ऐसा चार नए दरवाजे बनाए गए है यह जुनागड का भूत काल था और यह आज रखी आज हमारे जल प्राणी नए जाए लेकिन अज़ प्राणी नए जाए